इस देश की संस्कृति की विशेषता है, लेकिन इस देश के साथ में एक विडंबना भी है। मैं कविता से पहले आपको जोड़ने के लिए एक छोटा सा प्रसंग सुनाता हूं। जब राम रावण के युद्ध में लक्ष्मण को बर्छी लगी तो संजीवनी बूटी लेने के लिए हनुमान जी को भेजा गया। जो थोड़ी चहल पहल है वो बंद हो जाएगी, मैं ऐसा विश्वास करता हूं। हनुमान जी को भेजा गया और कहा गया कि सूर्य निकलने से पहले अगर बूटी लेकर के आ गए तो शायद लक्ष्मण के प्राण बचाए जा सकते हैं। हनुमान जी जब आकाश मार्ग से जा रहे थे तो रास्ते में उनको शंका हुई कि कहीं ऐसा ना हो कि किरणों का चमत्कार हो, सूर्य देवता दर्शन दे दे और लक्ष्मण के प्राण संकट में आ जाएं। तो हनुमान जी सूर्य भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं और कहते हैं कि हे सूर्यदेव, स्वीकार करो हनुमत का प्रणत विनत होना, जब तक ना संजीवनी ले आऊं तुम नहीं प्रकट होना। यह भारतीय संस्कृति है कि हम शक्तिशाली होने के बावजूद भी विनम्रता की भाषा बोलते हैं, लेकिन हमारी विनम्रता को अगर कोई कायरता की संज्ञा दे तो उनके लिए हनुमान जी का दूसरा स्वर भी बताता हूं। आपको ध्यान होगा, एक कथा आती है कि हनुमान जी ने सूर्य को मीठा फल समझ करके निगल लिया था, फिर देवताओं के कहने पर मुक्त किया था। तो हनुमान जी पहली दो पंक्तियों में निवेदन करते हैं कि हे सूर्यदेव, स्वीकार करो हनुमत का प्रणत विनत होना, जब तक ना संजीवनी ले आऊं तुम नहीं प्रकट होना। और अब धीरे से अपना विजिटिंग कार्ड पकड़ाते हैं सूर्य भगवान को, कहते हैं कि वरना दिनकर ये ध्यान रहे, अंजनी तने से पाला है, तुम जान रहे हो बचपन से हनुमत कितना मतवाला है। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि मैं हनुमान जी के दूसरे स्वर का कवि हूं। मैं एक कविता अपनी विशेष रखता हूं, अक्सर मैं वो मंचों पे तो नहीं पढ़ता, कवि सम्मेलन के मंचों पे, लेकिन आप पारिवारिक लोग बैठे हैं तो मैं आपके मध्य वो कविता रखता हूं। कविता क्या है? मैं वीर रस का कवि हूं। मैंने प्रेम पर एक कविता लिखी है वीर रस में, वो कविता मैं आपके मध्य रख रहा हूं।
इस विडंबना है इस देश की कि वो देश जिसने पूरी दुनिया को सिखाया कि प्रेम क्या होता है, एक पश्चिम से आई हुई कोई सभ्यता हमारे हर पल के प्रेम को सात दिनों में समेट करके चली जाती है और इस देश के युवा, इस देश की युवता के माथे पर एक कलंक पोत करके चली जाती है। बस इस विडंबना की एक कविता है, इस पीड़ा की एक कविता है और ये पीड़ा और तब बढ़ जाती है जब इस दुनिया के सामने प्रेम का अद्वितीय उदाहरण पेश करने वाले भगवान कृष्ण के देश में या अपनी पत्नी को पाने के लिए सौ योजन के समुद्र पर सेतु बांध देने वाले राम के देश को कोई प्रेम करना सिखाता है। तब मैं उन पश्चिम के देशों को ललकारते हुए कविता पढ़ता हूं कि जगमग जग जिस ज्योति से उसे जगाने निकले हो, अरे जगमग जग जिस ज्योति से उसे जगाने निकले हो, चुल्लू भर पानी से सागर की प्यास बुझाने निकले हो। जगमग जग जिस ज्योति से उसे जगाने निकले हो, चुल्लू भर पानी से। जो लोग मुझे पहले से जानते हैं वो समझते होंगे कि मैं वो सब जानता हूं कि खाली कुर्सियां भी तालियां बजाएंगी, वो करना जानता हूं, लेकिन मैं चाहता हूं कि एक अच्छी कविता आप तक पहुंचे। आपकी खामोशी मुझे खले नहीं, जहां तालियों की आवश्यकता हो वहां तालियों का प्रयोग आप करें। जगमग जग जिस ज्योति से उसे जगाने निकले हो, चुल्लू भर पानी से सागर की प्यास बुझाने निकले हो, अंधकार के पूजक भोर बताते पूनम की रातों को, तन के भोगी आए हैं समझाने मन की बातों को। तन के भोगी आए हैं समझाने मन की बातों को, बेढंगे सुरताल लिए तुम हमको राग सिखाओगे, राही तुम नफरत पत के हो हमको क्या अनुराग सिखाओगे, त्याग समर्पण की भू पर उन्माद बताने आए हैं। फिर आपकी तालियों को निमंत्रण दे रहा हूं। त्याग समर्पण की भू पर, त्याग समर्पण की भू पर उन्माद बताने आए हैं, पश्चिम के बंदर हमको अदरक का स्वाद बताने आए हैं। वो ज्ञान हमें सिखलाते हो जिसमें तुम खुद ही दक्ष नहीं, छल छंदों के वाहक हो तुम भारत भू के समकक्ष नहीं, प्रेम तत्व के कारण ही भारत विश्व गुरु कहलाता है, प्रेम तत्व के कारण ही भारत विश्व गुरु कहलाता है। अपना तो हर एक दिवस ही वैलेंटाइन सा आता है, अनुगूंज प्रेम की हर पल है, मन में ये गढ़कर देखो नतमस्तक हो जाओगे, पद्मावत पढ़कर देखो, प्रेम वो रस की खान है, प्रेम वो रस की खान है जिसमें रसखान खो जाता है, मीरा के अधरों को छूते ही विष प्याला अमृत हो जाता है।
झाड़ी बबूल की तुलना भी मैं कैसे कर दूं अपने चंदन से। तुम पल में साथी बदल रहे, हम संकल्पित सात जन्म के बंधन से। देह प्रलोभन से बनी वासना, देह प्रलोभन से बनी वासना हरगिज प्यार नहीं होती। कागज के फूल सजी थाली पूजा में स्वीकार नहीं होती। कागज के फूल सजी थाली पूजा में स्वीकार नहीं होती। प्रेम महत्व क्या है ये अपना इतिहास बताता है। इस मिट्टी के घट घट में पलती वो प्रेम की गाथा है। सनातन प्रेम की साधना, साधना सागर सुखाती आई है। सावित्री की प्रेम शक्ति यमराज झुकाती आई है। महबूब चाहे कोई हो सबको हृदय में बसा देता है। ये वही प्रेम है जो भगत सिंह को फांसी पे हंसा देता है। ये वही प्रेम है जो भगत सिंह को फांसी पे हंसा देता है। तुम जानते नहीं हो यहां प्रेम का क्या महत्व है। मुर्दे को जिंदा कर दे प्रेम वो प्रबल तत्व है। महाशक्ति है प्रेम की, महाशक्ति है प्रेम की जो पत्थर संवार देती है। इसी प्रेम की निशानी में हाड़ी रानी गर्दन उतार देती है। प्रेम की दीवानगी विपदा का मुख मोड़ सकती है। रुकमणी के प्रेम की दीवानगी विपदा का मुख मोड़ सकती है। रुकमणी के होते राधा श्याम को जोड़ सकती है। ऐस इसी की महिमा के दम पर हमने विश्व को सिखा दिया। बजरंग बली ने प्रेम भक्ति में सीना चीर के दिखा दिया। अब हम बहक नहीं सकते भोग धरा की चालों से। हंस साधना नहीं सीखता सिंधु के घड़ियालों से। संस्कार साधना को सिद्ध किया विवेकानंद से संतों ने। प्रेम की गंगा के सृजन को अवतार लिया भगवंतों ने। काम विजेता बनकर विश्व गुरु की विजय ध्वजा संवारी है। त्याग तपस्या के बल पर जीते वासना सदा हमसे हारी है। अब मैं वो चार पंक्तियां पढ़ता हूं और चार पंक्तियों, अंतिम चार पंक्तियां अपने काव्य पाठ की आपकी विदाई, आपसे विदाई चाहता हूं। चौथी पंक्ति पे अगर आपको लगे तो एक भी हाथ फिर खाली नहीं बचे। हमने जो दिया विश्व को, हाथ उठा करके मुझे विदा करना। हमने जो दिया विश्व को तुम उसका कर्ज नहीं चुका सकते। लाखों जुगनू मिल जाए तो भी दिनकर को नहीं झुका सकते। दुनिया के आकाओ जाओ यहां से, दूषित करो परिवेश नहीं। हम सीना ठोक के बोलेंगे दुनिया में भारत जैसा देश नहीं।
एक मैं आप लोगों से क्षमा चाहता हूँ, हमारे से एक त्रुटि हो गई है। वीरेंद्र आजम जी भी हमारे सम्मानित कवि हैं, इनका सम्मान रह गया था। मैं विधायक जी से और नरेश धनखड़ जी से निवेदन करूंगा इनका एक पटका बना के, और मेयर साहब।
धन्यवाद भाई अंकुर जी, धनखड़ जी, मेयर साहब, विधायक जी। आपके इस स्नेह को पाकर मैं अभिभूत हूँ और आपका हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ। विधायक, मैं माहिया के वो मास्टर हैं, माहिया के वो मास्टर, गीतों के हैं मीत, और विजेंद्र पाल जी आ रहे लेकर अपना गीत। मैं आमंत्रित कर रहा हूं डॉक्टर विजेंद्र पाल शर्मा जी को, वो आएं और काव्य पाठ करें। डॉक्टर विजेंद्र पाल शर्मा जाने माने गीतकार हैं।
आप सभी को प्रणाम करते हुए काव्य पाठ कर रहा हूँ। प्राय तो यही होता है कि उम्र की दृष्टि से बहुत देर में बुलाया जाता है, तब तक श्रोतागण जा चुके होते हैं। आज पहली दफ़ा ऐसा है कि मुझे आप सबके सामने काव्य पाठ करने का मौका मिल रहा है। पहले एक दोहा माँ शारदा को समर्पित करता हूँ। हे शब्दों की मालकिन, भावों की सरकार, मेरे नीरस कंठ पर कीजे माँ उपकार। तू मेरा प्रतिबिंब हो, मैं तेरी पहचान। तू मेरा प्रतिबिंब हो, मैं तेरी पहचान। फिर दुनिया में कौन है हम जैसा धनवान। फिर दुनिया में कौन है हम जैसा धनवान।
सौ तालों में भी नहीं छिपता है अपराध, सौ तालों में भी नहीं छिपता है अपराध, उसके सीसी कैमरे चलते हैं निर्बाध, उसके सीसी कैमरे चलते हैं निर्बाध। बेटा घूरा एक पल किया न कोई वार, बेटा घूरा एक पल किया न कोई वार, लेकिन उस पल में मरे बाबा सौ सौ बार, लेकिन उस पल में मरे बाबा सौ सौ बार। और कुछ माहिया आपके सामने रखता हूँ कि कुछ यूं खुशियाँ बोना, कुछ यूं खुशियाँ बोना, सदियों याद रहे एक पल तेरा होना, सदियों याद रहे एक पल तेरा होना। जो प्रेम पुजारी हैं, जो प्रेम पुजारी हैं, वे ही जीने के सच्चे अधिकारी हैं, वे ही जीने के सच्चे अधिकारी हैं। हम प्रेम पुजारी हैं, हम प्रेम पुजारी हैं। कंस सामने हो तो कृष्ण मुरारी हैं। कंस सामने हो तो कृष्ण मुरारी हैं। आओ बच्चे हो लें, आओ बच्चे हो लें, इसी बहाने से कुछ पल सच्चे हो लें, इसी बहाने से कुछ पल सच्चे हो लें। और मैं अभी कुछ दिन पहले छुटमलपुर की तरफ गया तो हिंडन बिल्कुल सूखी हुई है। जहाँ बाढ़ है वहाँ बाढ़ है, लेकिन हमारे क्षेत्र में नदियाँ सूखी हुई हैं। तो एक माहिया ने जन्म लिया, मैं आपके सामने रखता हूँ। प्यासी नदिया रानी, प्यासी नदिया रानी, खेला करती थी हर पल पानी पानी, खेला करती थी हर पल पानी पानी। और अंतिम माहिया पेश करता हूँ। हम जितना रूठेंगे, हम जितना रूठेंगे, उतने मीठे पल हाथों से छूटेंगे, उतने मीठे पल हाथों से छूटेंगे।
धन्यवाद डॉक्टर साहब। मैं संचालन के बीच में एक बात बताना चाहता था, लेकिन एक जब कमेटी डाली जाती है तो उसमें पहली कमेटी उसकी होती है जो वो डालता है। अब ये जो संचालन मेरे हाथ में दिया तो उस लिहाज से मुझे अपनी कविता कहने का पहले हक है। सब लोग यहाँ हैं, मैं चाहूँगा कि मैं सबको सुनवाऊँ। केवल दो मिनट की अपनी रचना में सबसे क्षमा मांगते हुए, हालांकि धृष्टता है ये, लेकिन वो इस तरह की रचना है कि मैं संचालन के रूप में ना कह करके उसे काव्य रूप में कह रहा हूँ। मेयर साहब, विधायक जी, अब ज़रा ध्यान सुन ले, आपकी ही नज़र है ये। देश में एक माहौल बना कि कहीं कुछ भी हो मोदी के सिर पर रख दो, मोदी हटाओ, उसके लिए मोदी जिम्मेदार है, योगी जिम्मेदार है। दुर्भाग्यवश एक घटना कुछ साल पहले घटी। ट्रेन में एक युवक को सीट के विवाद को लेकर के चाकू मार दिया, उसका नाम जुनैद था। लोगों ने उसे राजनीतिक चश्मे से देखा, किसी ने उसकी सुध नहीं ली। बाद में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने ही घर जाकर के उसकी सुध ली। तो यहाँ जुनैद केवल कारण है, उसे दूसरी दृष्टि से ना देखें। और कविता कहाँ से शुरू होती है और कहाँ जाती है, केवल दो मिनट की रचना है। कविता लिख दो, कविता लिख दो, उस पर, उस घटना पर एक हमारे कवि ने कविता लिख दी। ये भी एक परंपरा चली, प्रगतिशील लोगों ने कविता लिखने का, लेख लिखने का एक अभियान चलाया, तो वहां से ये रचना जन्म लेती है कि कविता लिख दो, कविता लिख दो, जुनैद मर गया, कविता लिख दो, कविता लिख दो, कविता लिख दो, जुनैद मर गया, कविता लिख दो, अफजल को फांसी, कविता लिख दो, कसाब को फांसी, कविता लिख दो, कलबुर्गी मर गया, कविता लिख दो, वाणी मर गया, कविता लिख दो, जुनैद मर गया, कविता लिख दो। कागज पे लिख दो, पत्थर पे लिख दो, कागज पे लिख दो, पत्थर पे लिख दो, ईंट पे लिख दो, पत्थर पे लिख दो, जहां भी मिले, जहां भी चाहो वहां पे लिख दो, जुनैद मर गया, कविता लिख दो। खट्टर राज में कैसे मर गया, मोदी राज में कैसे मर गया, कलम उठा लो उसकी याद में, होती रहेगी जांच बाद में, जुनैद मर गया, कविता लिख दो। हम भी लिख दें, तुम भी लिख दो, आओ सारे मिलकर लिख दो, यहाँ पे लिख दो, वहां पे लिख दो, मोदी नहीं तो शाह पे लिख दो। आओ सारे मिलकर लिख दो, यहाँ पे लिख दो, वहां पे लिख दो, मोदी नहीं तो शाह पे लिख दो, जुनैद मर गया, कविता लिख दो। कोई न छोड़ो पन्ना खाली, इस अवसर पर सारे भर दो, काम धंधे उठा के धर दो, मौका मिला है कविता लिख दो, मौका मिला है कविता लिख दो, जुनैद मर गया कविता लिख दो, बासी लिख दो, ताजी लिख दो, योगी युग में मोदी युग में कोई नहीं है राजी लिख दो, जुनैद मर गया कविता लिख दो।
यासिन क्यों है आज जेल में, जुनैद मरा प्रभु की रेल में। प्रभु जी थे उस समय रेल मंत्री। यासिन क्यों है आज जेल में, जुनैद मरा प्रभु की रेल में, बड़ा घपला है राफेल में, तुम अगर चाहो खेल खेल में, कविता लिख दो, कविता लिख दो, जुनैद मर गया कविता लिख दो, दरों पे लिख दो, दीवार पे लिख दो, कसाब दोसा की मजार पे लिख दो, धरा पे लिख दो, आसमान पे लिख दो, सब अपनी जुबान पे लिख दो, जुनैद मर गया कविता लिख दो। और आप देखिए यहाँ से कविता टर्न होती है। जो मैं कहना चाहता हूँ, अरे शर्म करो तुम ये लिखने वालों, अरे शर्म करो तुम ये लिखने वालों, कभी तो गीत देश के गालो, कभी तो देश गीत देश के गालो, मुफ्ती सुफ्ती की सुनने वालों, पुलवामा का दर्द भी जानो, मुफ्ती सुफ्ती की सुनने वालों, पुलवामा का दर्द भी जानो। अरे लिखना ही है आतंकी कैंप उड़ाने वाले वीरों का इतिहास लिखो तुम, आतंकी कैंप उड़ाने वाले वीरों का इतिहास लिखो तुम, अभिनंदन ने जिसको गिराया एफ सोलह का उपहास लिखो तुम, सीमा पर शहीद जवान लिखो तुम, विधवाओं की मृत अरमान लिखो तुम, वंदे मातरम गान लिखो तुम, गीता और कुरान लिखो तुम, कलम उठाकर लिखना चाहो सुभाष का हिंदुस्तान लिखो तुम। और लिखना है नानक कबीर को लिखो, झेलम और कश्मीर को लिखो, लिखो लिखो देश के प्यारो, यमुना लिखो गंगा लिखो, गर लिखने का शौक है तुमको, लाहौर में लहराता तिरंगा लिखो, लाहौर में लहराता तिरंगा। धन्यवाद। और ये केवल मैं, क्योंकि जिसके गीतों में खुशबू है और प्रवाह में रवानी है, जिसके गीतों में खुशबू है और प्रवाह में रवानी है, वो कोई और नहीं शिवेश ध्यानी है। मैं आमंत्रित कर रहा हूं भाई शिवेश ध्यानी को, वो आएं और अपना काव्य पाठ करें। मुझे जब से मिले हो तुम, मिली है खुशी मुझको, मोहब्बत की नहीं मैंने, मोहब्बत हो गई मुझको। भाई शिवेश ध्यानी।
जहाँ से भाई साहब ने ख़त्म किया वहीं से शुरू करता हूँ। कहना वीर रस पढ़ दिया तो वीर रस से ही शुरू करता हूँ। देखिएगा चार मिसरों के साथ कि रणभूमि में जब इस भारत का सैनिक बल चीख उठेगा, रणभूमि में जब इस भारत का सैनिक बल चीख उठेगा, वो बारूदों के मौसम वाला बादल चीख उठेगा। रणभूमि में जब इस भारत का सैनिक बल चीख उठेगा, वो बारूदों के मौसम वाला बादल चीख उठेगा। और कोई लड़की चीखेगी जब छोड़ो मेरी अजमत को, बेटी पैदा करने पर माँ का आंचल चीख उठेगा। जी।
इसी के साथ एक लघु कविता पढ़ता हूँ, देखिएगा कि इस जिंदगी, एक उन्नीस सौ बानवे की घटना आप सभी को याद होगी, बाबरी मस्जिद गिराई गई थी, उसी के हवाले से एक कविता पढ़ता हूँ कि इस जिंदगी की उड़ान को क्या क्या ना हमने झेला है, इस जिंदगी की उड़ान को क्या क्या ना हमने झेला है, ये दुनिया दोस्त कुछ भी नहीं सिर्फ झूठ का मेला है, और जिससे करी वफादारी उसने ही खंजर घोप दिया, अरे जिससे करी वफादारी उसने ही खंजर घोप दिया, दिया उसी ने साहस भी जिसने हम में कोप दिया, और तोड़कर झूठी इमारत सच का जो झंडा रोप दिया, कार सैनिकों के माथे लिखकर आतंकी थोप दिया। तोड़कर झूठी इमारत सच का जो झंडा रोप दिया, कार सैनिकों के माथे लिखकर आतंकी थोप दिया। कौन था बोलो मूर्ख वीर जिसने नव भारत खो दिया, कौन था बोलो मूर्ख वीर जिसने नव भारत खो दिया, राष्ट्रवाद भुलाकर सभी में जाति का बीज बो दिया। अन्न हो दंगे तो बोलो हो क्या इस हिंद की भूमि में, जब चल रही है चाटुकारिता इस हिंद की भूमि में, जब चल रही है चाटुकारिता इस हिंद की भूमि में। क्या नाम मेरे भाई बैठे हैं, मोहित भाई, जानते हैं मैं श्रृंगार पढ़ता हूँ तो श्रृंगार के हवाले से कुछ सुनाता हूँ। देखिएगा, चार मिसरे पढ़ रहा हूँ भाई कि कदम के चलने को चलना कहें कैसे, कदम के चलने को चलना कहें कैसे, कभी दिन रात क्या चलते हैं पैरों से। कदम के चलने को चलना कहें कैसे, कभी दिन रात क्या चलते हैं पैरों से, और सितारे चांद सूरज आसमां की सैर कभी करते हुए देखे हैं पैरों से। चार मिसरे यूं भी देखिएगा कि कहना कि कहूँ महताब या तुझको कमल कह दूं, कहूँ महताब या तुझको कमल कह दूं, बहुत कुछ सोच के सोचा गजल कह दूं। कहूँ महताब या तुझको कमल कह दूं, बहुत कुछ सोच के सोचा गजल कह दूं, कि जिन जुल्फों में फिरती सांप सी हो तुम, तड़पती उंगलियों उनको संदल कह दूं। कि जिन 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 जुल्फों में फिरती सांप सी हो तुम, तड़पती उंगलियों उनको संदल कह दूं, और जो भी खोया है वो लौटा नहीं इनसे, तेरी नाखों को क्या मैं अब जंगल कह दूं। जी शुक्रिया।
धन्यवाद शिवेश भाई। और इससे पहले कि मैं सीनियर सिटीजन्स को मंच पर बुलाऊं, मैं एक कवित्री को बीच में आमंत्रित करना चाहूँगा। आप अगर बाहर निकलें और आसमान की तरफ देखें तो आपको चांद लगभग पूर्ण सा होता दिखाई देगा, और पूर्ण चंद्रमा को पूनम कहते हैं।
तो मैं आमंत्रित कर रहा हूं पूनम सक्सेना जी को, वो आएं और काव्य पाठ करें। पूनम सक्सेना।
सर्वप्रथम मंच को नमन करती हूँ, माँ शारदे को नमन करते हुए इस मंच को नमन करती हूँ और मंच पर उपस्थित सभी सुधीजनों को मेरा हृदय से नमन है, जिनसे सीख रही हूँ, सीखती रहूँगी। और जिस उपलक्ष्य में ये आयोजन हुआ है गुघाल मेला, तो उसको मुझे जो पता लगा और यहाँ पे तो उसका बहुत उत्साह से मनाया जा रहा है सहारनपुर ज़िले में, तो जिनको मनाया जा रहा है वो कहीं पीर हैं तो कहीं वीर हैं, जाहर वीर जी उन्हीं का चल रहा है ये सब, तो वो कहीं पीर हैं कहीं वीर हैं। और मुझे पता चला कि ये कौमी एकता का संदेश देता है ये गुघाल मेला, तो उसी के ऊपर आ, मेरी चंद पंक्तियां हैं, क्योंकि समाज में बहुत तौहीन जंजाल है, उसी के ऊपर है ये कुछ पंक्तियाँ और थोड़े उर्दू के शब्द हैं, मैं उनको हिंदी में भी आपको बताऊंगी जिससे आप मेरे कविता के मर्म को समझ सकें। चलिए मैं शुरू करती हूँ। इस अंजुमन में ए खुदा, इस अंजुमन में ए खुदा, कैसा है तूफान आब। आब मीन सैलाब। इस अंजुमन में ए खुदा, कैसा है तूफान आब, हर इंसान करता यहाँ जिक्रे तुमार यहाँ। तुमार का अर्थ है बात का बतंगड़। ए अंजुमन में ए खुदा, कैसा है तूफान आब, हर इंसान करता यहाँ जिक्रे तुमार यहाँ। पाना चाहता तूबा वो, तूबा का अर्थ है स्वर्ग का वृक्ष, हर कोई चाहता है कि मुझे स्वर्ग मिले। पाना चाहता तूबा वो, पर फंसा है तूले अमल में, तूले अमल मोह जाल। पाना चाहता तूबा वो, पर फंसा है तूले अमल में, क्यों करता ना वो तौबा, क्यों करता ना वो तौबा, क्यों फंसा रहता तौहीन जंजाल में, क्यों करता ना वो तौबा, क्यों फंसा रहता तौहीन जंजाल में, क्यों ना समझता तौहीद को। तौहीद का मतलब है ईश्वर एक है, वो शक्ति एक है, नाम अलग अलग है, धर्म कोई हो, जाति कोई हो, वो परम सत्ता, वो परम शक्ति एक ही है। तो तौहीद का अर्थ है एक ईश्वर। क्यों ना समझता तौहीद को, क्यों ना समझता उस निर्मल तौफीक को। तौफीक का मतलब है शक्ति। उस भगवान की शक्ति को हम नहीं समझ रहे हैं, हम लोग आपस में लड़ रहे हैं, अपने अपने द्वारा खुद ही हम भ्रमित हैं। क्यों ना समझता तौहीद को, क्यों ना समझता उस निर्मल तौफीक को। इस अंजुमन में एक खुदा, कैसा है तूफान आब, हर इंसान करता यहाँ जिक्र तुम्हार यहाँ।
तो ये जो तौहीन जंजाल मचा हुआ है उसी के ऊपर ये मेरी चंद पंक्तियाँ थीं। और मैं बहुत ध्यान, सहज योग ध्यान यात्रा से जुड़ी हुई हूँ और जो मेरी लेखनी है वो उसी पर चलती है। तो थोड़ा सा मैं रूह से गुफ्तगू को आपके सामने पेश करूँगी कि जब हम उस गहराई में उतरते हैं ईमानदारी के साथ तो बहुत कुछ बदलता दिखता है। तो उस रूह के साथ जो गुफ्तगू है उसको पेश करने की इजाज़त चाहती हूँ आप सभी से। दुनिया वही, दुनिया वाले वही, महफिल वही, महफिल वाले वही। दुनिया वही, दुनिया वाले वही, महफिल वही, महफिल वाले वही, अफसा वही, अफसाना वही, सूरत वही, सूरत हाल वही। दुनिया वही, दुनिया वाले वही, महफिल वही, महफिल वाले वही, अफसा वही, अफसाना वही, सूरतें वही, सूरत हाल वही, अदा वही, अदाकारा वही, अदा वही, अदाकारा वही, गज़ल वही, गज़ल सरा वही, गज़ल सरा गज़ल सुनाने वाला, गज़ल वही, गज़ल सरा वही, नज़्म वही, नाजिम वही, मंजिले हस्ती वही, मंजर वही, खुदा वही, खुदा का अकराम वही, खुदा की कृपा भी वही है, ईश्वर की कृपा वही है। मंजिले हस्ते वही, मंजिल वही, मंजर वही, खुदा वही, खुदा का अकराम वही, रहम भी वही, रहमत भी वही, रहमत भी वही, रहम भी वही, आईना वा आईना वही, आईना साज वही, और रूह भी वही, उसकी रूहानियत भी वही, रूह भी वही, उसकी रूहानियत भी वही। तो सवाल जो ये रूह का था फिर कि बदला क्या, उसे पूछा गया बदला क्या, तो सुनिए फिर बदला क्या। हम भी वही, हमारी अक्सरियत अलग, हमारी प्राथमिकता अलग है। अगर हम अपना नज़रिया बदल देते हैं तो बहुत चीज़ें हमें बहुत कुछ सिखा जाती हैं। हम भी वही, हमारी अक्सरियत अलग, नज़रें वही पर नज़रिया वो नहीं, नज़रें वही पर नज़रिया वो नहीं, हम भी वही पर अंदाज़े बयां वो नहीं, इश्क भी वही पर इखलास के साथ, इश्क वही पर इखलास के साथ, इखलास में सरलता के साथ, माफ़ी नामा भी वही पर इंतकाम नहीं, क्षमा की शक्ति रखते हैं, बदला नहीं लेते, माफ़ी नामा भी वही पर इंतकाम नहीं, खुद का दिया इखलास मंद है बस। हम वफा है, वफा निभाते हैं, हम भारतवासी हैं, हम वफा का साथ देते हैं, खुद का दिया इखलास मंद है बस, दुनिया वही दुनिया वाले वही, और महफिल वही महफिल वाले वही। तो ये रूह से जो जब रूह का एहतराम हुआ और जो चंद शब्द छूट प्रस्फुटित हुए, उनका मैंने आपके सामने वर्णन किया और शायद आप लोग समझ पा रहे हो मेरी बात को कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ।
बस थोड़ी सी चार पंक्तियां पढ़ के और मैं हटती हूँ। इश्क का मेरे फसाना हो गया, क्या करूँ दुश्मन जमाना हो गया। इश्क का मेरे फसाना हो गया, क्या करूँ दुश्मन जमाना हो गया। झूठ हर कागज पर छा गया, झूठ हर कागज पर छा गया, सच कहो सच कहीं रद्दी में समा गया। झूठ हर कागज पे छा गया, सच कहीं रद्दी में समा गया। इबादत भी ठहर कर शर्मा गई, इबादत भी ठहर कर शर्मा गई, क्या करूं उसमें भी मिलावट आ गई, क्या करूं उसमें भी मिलावट आ गई। खुदा भी फंस गया इंसानी जाल में, खुदा भी फंस गया इंसानी जाल में, किसकी कहूँ किसकी सुनूं, यहाँ तो हर शख्स बेगाना सा हो गया, यहाँ तो हर शख्स बेगाना सा हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद पूनम जी। और कुछ देर मैं चाहूँगा कि श्रोतागण जरूर बैठें। बहुत अच्छे कवि हमारे पास अभी मंच पर हैं। इस बीच में भाई गोपाल दास जी हमारे सम्मानित पार्षद ने हमें ज्वाइन किया है, हम उनका भी अभिनंदन और स्वागत करते हैं। आप आते हैं। चलिए, मैं हमें अशोक पोसवाल जी हमारे बीच आए हैं, हम उनका भी अभिनंदन और स्वागत करते हैं। विनी, विनीत ऋषि और वंदन कौशिक अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से हमारे बीच पहुंचे, हम उनका भी अभिनंदन और स्वागत करते हैं। थोड़ा सा रस परिवर्तन, क्या विधा परिवर्तन कहिए, मैं गज़ल की तरफ आपको लेकर चलना चाहता हूँ, माहिया की तरफ लेकर के चलना चाहता हूँ। और वो बीमारी के बाद भी आए, ये उनकी नवाजिश। वो बीमारी के बाद भी आए, ये उनकी नवाजिश। मैं जिन्हें बुला रहा हूँ वो प्रहलाद आतिश। मैं आमंत्रित कर रहा हूँ जो माहिया लेकर आ रहे हैं, सदियों पर भारी है हर वो पल जिसमें मानवता हारी है, हर वो पल जिसमें मानवता हारी है। मैं प्रहलाद आतिश आएँ और अपना काव्य पाठ करें और उसके बाद अगले कवि को आमंत्रित करता हूं। आपसे एक विनम्र निवेदन ये जरूर करना चाहता हूं कि शहर में कोई फिल्मी कार्यक्रम होता है, कोई डांस का कार्यक्रम होता है, हम उसमें घंटों बैठते हैं। जहां टिकट लगा होता है वो पसंद आए ना आए, वहां भी पूरा पूरा समय बैठते हैं, क्योंकि जेब से पैसा गया हुआ होता है।
ये कार्यक्रम, ये काव्य कवि सम्मेलन आपके शहर के कवियों का है। इन्हें आपका प्रोत्साहन चाहिए, आपकी तालियां चाहिए। मात्र एक घंटे का समय मैं आपसे मांगता हूं, आप इन सबको सुनकर जाइए। आपके पास एक से एक कवि हैं और ये किसी से कम नहीं हैं। आप सुनिए ध्यान से। अभी आपने सारस्वत जी को सुना, बहुत राष्ट्रीय स्तर का गीत उन्होंने पसंद प्रस्तुत किया। मैं उनका भी अभिनंदन करते हुए आमंत्रित कर रहा हूं भाई प्रहलाद आतिश जी को।
दो माहिया मैं सुना रहा हूँ। इतिहास में कुछ ऐसे क्षण भी आते हैं कि जो पूरी शताब्दियों तक भुलाए नहीं जा सकते। और हमारे देश के इतिहास में तो वो क्षण कई बार आए जब आतताइयों ने पूरा कत्लेआम कर दिया। वो क्षण हम भूल नहीं सकते। और वो एक क्षण कल भी आया था। तो मैं माहिया पढ़ रहा हूँ, एक ही माहिया को दो तरह से। सदियों पर भारी है वो पल, सदियों पर भारी है वो हर पल जिसमें मानवता हारी है, वो हर पल जिसमें मानवता हारी है। और यही माहिया दूसरे तरीके से, सदियों पर भारी है जिस पल स्लेवरी की जंजीर उतारी है। हमारे प्रधानमंत्री ने कल यही कर्तव्य पथ का उद्घाटन किया और नेताजी सुभाष चंद्र बोस को समर्पित उनका स्टैचू किया। तो वो भी एक क्षण ऐसा था कि जो सदियों तक याद रहेगा, जिसने हमारी सदियों की गुलामी की एक जंजीर तो उतारी दी। और सुने, रण छोड़ केजरीवाल, रण छोड़ केजरीवाल, सपने बेच बेच खुद हो गया माला माल। रण छोड़ क्यों? वो आरोप लगाता है और फिर भाग जाता है, कोई सबूत दे नहीं पाता, उसका काम ही ये होकर रह गया है, तो इसलिए वो रण छोड़ है। रण छोड़ केजरीवाल, सपने बेच बेच खुद हो गया माला माल। सपने बेच बेच खुद हो गया माला माल। एक माहिया और देखें। सीधी सादी बातें, सीधी सादी बातें कड़वी लगती हैं सबको सच्ची बातें, कड़वी लगती हैं सबको सच्ची बातें। जो कसमें खाता है, जो कसमें खाता है, पल भर में वो ही पीछे हट जाता है। और एक दो चतुष्पदी चार लाइनों की कविता एक दो सुना रहा हूँ, उसके बाद हम्म, कट्टर ईमानदार और देशभक्त हूँ। मेरी बात समझ गए होंगे मैं कहाँ जा रहा हूँ, क्या कहना चाहता हूँ। कट्टर ईमानदार और देशभक्त हूँ, तुम कर कहते रहो मैं तो भ्रष्टाचार त्रस्त हूँ, तुम कहते रहो मैं तो भ्रष्टाचार त्रस्त हूँ। बांटूँगा रेवड़ियां चाहे तुम कुछ भी तुम कहो, बांटूँगा रेवड़ियां चाहे कुछ भी तुम कहो, मैं आप ही स्वयं की बड़ाई में व्यस्त हूँ, मैं आप ही स्वयं की बड़ाई में व्यस्त हूँ। और आसमान क्या है? आसमान एक खाली जगह है, और धरती सब जानते हैं गोल है। तो यही दो बातें। न कोई आसमान है न आसमानी है, न कोई आसमान है न आसमानी है, इसके खिलाफ जो भी है वो बेईमानी है, इसके खिलाफ जो भी है वो बेईमानी है। साबित ये हो चुका कि ये ज़मीन गोल है, साबित ये हो चुका कि ये ज़मीन गोल है, इसको बिछाने वाली तो झूठी कहानी है, इसको बिछाने वाली तो झूठी कहानी है। और हिंदू न बनाया न मुसलमान बनाया, हिंदू न बनाया न मुसलमान बनाया, भगवान ने इंसान को इंसान बनाया, भगवान ने इंसान को इंसान बनाया। फिर उसके नाम पे ही क्यों होते हैं फसादात, फिर उसके नाम पे ही क्यों होते हैं फसादात, समझाए मुझे कोई मैं तो समझ न पाया, समझाए मुझे कोई मैं तो समझ न पाया। कोई तो बताए। और जब बार बार झूठ ही परोसा जाएगा, जब बार बार झूठ ही परोसा जाएगा, सच का लबादा ओढ़ सामने वो आएगा। एक दिन क्या होगा, उस झूठ को ही सच मान लेंगे लोग बाग, लेकिन नहीं, भेद तो खुलता ही है। सच का लबादा ओढ़ सामने वो आएगा, जब बार बार झूठ ही परोसा जाएगा, सच का लबादा ओढ़ सामने वो आएगा। अज्ञानता का रजत पट हटेगा जिस घड़ी, अज्ञानता का रजत पट हटेगा जिस घड़ी, अपनी दशा दशा को देख पछताएगा, अपनी दिशा दशा को देख पछताएगा। और जालिम बहुत से आए जुल्म सबने ही ढाया, जालिम बहुत से आए, जुल्म सबने ही ढाया, हमने खिलाफ इसके शांति राग ही गाया, हमने खिलाफ इसके शांति राग ही गाया। दुनिया पे राज करने का जो ख्वाब देखे हैं, दुनिया पे राज करने का जो ख्वाब देखे हैं, ये ख्वाब किसी का भी सफल हो नहीं पाया, ये ख्वाब किसी का भी सफल हो नहीं पाया। कितने आए चले गए, हिटलर आए, मुसोलिनी आए, सब यही ख्वाब देखते चले गए कि पूरी दुनिया उनके अंडर में होगी। ऐसा कभी ना हुआ ना होगा। और सुने, आए हैं क्यों जहां में जरा कुछ तो सोचिए। आ, हम यहाँ धरती पर क्यों आए हैं? क्या सिर्फ खाना पीना, लड़ाई मारधाड़ इसी के लिए आए हैं? आए हैं क्यों जहां में जरा कुछ तो सोचिए, दिल ना दुखे किसी का ऐसी वाणी बोलिए, दिल ना दुखे किसी का ऐसी वाणी बोलिए। जब उसके पास जाएंगे तो क्या कहेंगे आप, जब उसके पास जाएंगे तो क्या कहेंगे आप, अपना हर एक कर्म आप खुद ही तोलिए, अपना हर एक कर्म आप खुद ही तोलिए। कुछ हिसाब ऐसा रखिए कि उसके सामने जाने पर शर्मिंदगी ना उठानी पड़े। इसी के साथ मैं अपने विराम लेता हूँ। धन्यवाद।
धन्यवाद प्रहलाद जी। और हमारे सम्मान्य पार्षद आशुतोष सहगल जी भाभी जी के साथ यहाँ आए हैं, मैं उनका भी अभिनंदन और स्वागत करता हूँ। भाई राजकुमार कारडा, विजय गुप्ता जी, राजेंद्र सिंह कोहली मंडल अध्यक्ष भाजपा हमारे बीच पहुँचे हैं, हम उनका भी अभिनंदन और स्वागत करते हैं। योग चुग महामंत्री और प्रवीण छाबड़ा जी उपाध्यक्ष हमारे बीच आए हैं, हम उनका भी अभिनंदन करते हैं। नरेंद्र सिंह जी पार्षद, राजीव सैनी और सतीश चौधरी जी आए हैं, मैं नगर निगम की ओर से उनका भी अभिनंदन और स्वागत करता हूं और आमंत्रित कर रहा हूं। अभी मैं इस छोर पर था, मैं उस छोर पर जाना चाहता हूं और आमंत्रित कर रहा हूं गोवंश वो पालते, गोवंश वो पालते संवारते गोबर दीप। आजकल हमारी गौशाला में गोबर से दिए बनाए जा रहे हैं।
गोवंश वो पालते संवारते गोबर दीप, गीत खुशबू ला रहे डॉक्टर संदीप। मैं आमंत्रित कर रहा हूं डॉक्टर संदीप मिश्रा को। हमारे यहाँ नगर निगम के पशु चिकित्सा एवं समाज कल्याण अधिकारी हैं। जब कहीं कोई जानवर परेशान करता है, लावारिस कोई गाय वो होती है, तो लोग इन्हीं को परेशान करते हैं, उसका समाधान यही करते हैं। आइए डॉक्टर संदीप जी।
धन्यवाद डॉक्टर साहब। माँ वागेश्वरी के चरणों में अपना नमन प्रेषित करते हुए मैं यहाँ पर उपस्थित सभी सुधी श्रोताओं का हृदय से वंदन और अभिनंदन करता हूँ। एक छोटा सा गीत पढ़ूंगा। इसकी संक्षिप्त भूमिका है कि गीत किसी की प्रतीक्षा में है और वो इतना विशिष्ट है कि उसका होना या ना होना आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। माहेश्वर तिवारी जी कहते हैं कि एक तेरा होना क्या से क्या हो जाता है, एक तेरे होने से क्या से क्या हो जाता है, एक तेरे होने से क्या से क्या हो जाता है, बेजुबां छत दीवारों का, बेजुबां छत दीवारें घर हो जाती हैं। तब पंक्तियां पढ़ता हूँ कि आओ प्रिय ये नैना मेरे राहें देख रहे हैं, आओ प्रिय ये नैना मेरे राहें देख रहे हैं, महफिल मेरी आंगन मेरा तुझको पूछ रहे हैं। आओ प्रिय ये नैना मेरे राहें देख रहे हैं, महफिल मेरी आंगन मेरा तुझको पूछ रहे हैं। मेरे होठों पर तू अपने गीत जरा बिखरा दे, जग की सारी बातों को यारा तू बिसरा दे, बस तू मेरे संग हो इतना इतना ही मैं चाहूं, बस तू मेरे संग हो इतना इतना ही मैं चाहूं, तुझको पाकर जी लूं यारा या मैं यूं मर जाऊं, तुझको पाकर जी लूं यारा या मैं यूं मर जाऊं। गज़लों गीतों में भी अब कोई मधुमास नहीं है। वियोग देखिएगा। गज़लों गीतों में भी अब कोई मधुमास नहीं है, कृष्ण भी है और बंसी भी पर कोई रास नहीं है।
गज़लों गीतों में भी अब कोई मधुमास नहीं है, कृष्ण भी है और बंसी भी पर कोई रास नहीं है। तू जब मेरे संग होता है सावन मुझको घेरे, सारी धरती सारा अंबर सब हो जाते मेरे। बस तू मुझको मिल जाए तो झूमूं नाचूं गाऊं, बस तू मुझको मिल जाए तो झूमूं नाचूं गाऊं। तुझको पाकर जी लूं यारा या मैं यूं मर जाऊं, तुझको पाकर जी लूं यारा या मैं यूं मर जाऊं। एक छोटा सा गीत और सुनाता हूं और उसकी पृष्ठभूमि बस इतनी सी है कि जब मैं मेडिकल प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहा था तो मेरे साथ मेरा एक दोस्त भी था जो कोचिंग पढ़ने के साथ साथ लगातार पाँच पाँच छः छः घंटे तक कोचिंग और ट्यूशन पढ़ाता भी था, और उससे जो पैसे मिलते थे उससे वो अपना और अपनी उसकी प्रेमिका थी उसका खर्च और उसकी फ़ीस वगैरह देता था। फिर जब परीक्षा परिणाम आया तो मेरे मित्र की प्रेमिका सेलेक्ट हो गई, पर मेरा मित्र सेलेक्ट नहीं हो पाया। और फिर उसे ये सुनने को मिला कि तुम मुझे डिज़र्व नहीं करते। आज मेरा दोस्त इस दुनिया में नहीं है, लेकिन मेरा ये गीत आपके मन के किसी भी कोने को ज़रा सा भी छूता है तो मेरा ये गीत लिखना सार्थक हो जाएगा। पंक्तियाँ पढ़ता हूँ, जुड़ने की कोशिश करिएगा। घायल हूँ कितना चोटों से तुमको आभास नहीं है, घायल हूँ कितना चोटों से तुमको आभास नहीं है। सब कुछ सब कुछ अर्पण है तुम पर, सब कुछ अर्पण है तुम पर, फिर भी एहसास नहीं है। घायल हूँ कितना चोटों से तुमको आभास नहीं है। एक बार कभी मेरे मन को यूँ छू कर भी देखा होता। लोग अक्सर तन तो छू लेते हैं, मन को नहीं छुपाते हैं। तब पंक्तियां पढ़ता हूँ। एक बार कभी मेरे मन को यूँ छू कर भी देखा होता, एक बार मेरे ख्वाबों में आ पलकों में पल देखा होता। कि अब है, अब है धड़कन थमी हुई, अब है धड़कन थमी हुई और तन में सांस नहीं है। सब कुछ अर्पण है तुम पर, फिर भी एहसास नहीं है। सब कुछ अर्पण है तुम पर, फिर भी एहसास नहीं है।
मेरे लब की हंसी देख तुम काश समझ इसको पाते। कभी-कभी ऐसा होता कि हम बहुत परेशान होते हैं, फूट फूट कर रो रहे होते हैं, तभी अचानक माँ का फ़ोन आता है और पूछती कैसे हो, तब हम जिससे झूठ बोलते हुए कहते हैं कि माँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तब पंक्तियाँ पढ़ता हूँ, जुड़ने की कोशिश करिएगा। मेरे लब की हंसी देख तुम काश समझ इसको पाते, काश मेरी आंखों में झांक तुम अंबर को गीला पाते। कि मैं दरिया सा हूँ गहरा, मैं दरिया सा हूँ गहरा, पर तुमको प्यास नहीं है। सब कुछ अर्पण है तुम पर, फिर भी एहसास नहीं है। सब कुछ अर्पण है तुम पर, फिर भी एहसास नहीं है। अंतिम बंद पढ़ता हूँ। मेरी आंखों के आंसू को बस है पानी तुमने मान लिया। जब संवेदना शून्य हो जाती है तो रिश्तों की अहमियत खत्म हो जाती है। तब पंक्ति पढ़ता हूँ। मेरी आंखों के आंसू को बस है पानी तुमने मान लिया, प्रेम समेटे ग्रंथ को मेरे महज कहानी मान लिया। मेरी आंखों के आंसू को बस है पानी तुमने मान लिया, प्रेम समेटे ग्रंथ को मेरे महज कहानी मान लिया। कि हर क्षण हर क्षण तुमको ही पूजा, हर क्षण तुमको ही पूजा, फिर भी विश्वास नहीं है। सब कुछ अर्पण है तुम पर, फिर भी एहसास नहीं है, फिर भी एहसास नहीं है, फिर भी एहसास नहीं। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। इतने प्रेम के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
ये देखिए, कवि के अंदर हमेशा बाल मन रहता है। डॉक्टर साहब ये याद रखिएगा कि आप हमेशा कवि रहिएगा, अधिकारी मत बनिएगा। हम और डॉक्टर साहब एक ही दिन सहारनपुर में ज्वाइन किए थे। इनके मतलब बहुत ही वाकई बाल मन तो है, तब मैं नहीं जानता था कवि हैं। बाद में एक बार इनका कहीं से क्लिप मुझे मिला, हमने कहा यार इतना अच्छा कवि हो आप तो कहाँ बैठे हो? तब इन्होंने जो हम लोग का अमृत महोत्सव चल रहा था तो इनका एक प्रोग्राम हुआ। आज इनको आपने बेबाकी से सुना, उस दिन ये बंधन में थे, इनके ऊपर बड़े प्रेशर थे। लेकिन एक चीज़ मुझे ये कहनी थी, काफ़ी देर से मैं देख रहा था, जब एक इतना स्तर का प्रोग्राम चल रहा है, लोग हट रहे हैं, आप कैसे उम्मीद करते हैं कि अच्छा समाज मिलेगा जब हम आप अपने अंदर ही नहीं सुधार लाना चाहते हैं? अगर यहीं फूहड़ नृत्य होता तो शायद ये हाल भरा मिलता, तो अच्छी बातें हो रही हैं, अच्छी चीज़ें सुनी जा रही हैं और आपके ज़िले के सबसे अनुभवी और ओजस्वी लोग भी हैं। देखिए कितने सारस्वत जी बुजुर्ग हैं, लेकिन बहुत ही ओजपूर्ण कविता कर रहे थे। तभी से मुझे लगा कि आप लोग से बात करूँ कि आप लोग सुनिएगा, जितना समझ सके समझिएगा। अब देखिए अध्ययन का दौर खत्म होता जा रहा है, अब कोई किताब कहाँ पढ़ता है, किसी को बुक स्टॉल पे देखते नहीं, ये किताब खरीद रहा होता है। तो बढ़िया बातें हो रही हैं तो बढ़िया चीज़ें सुनिए, इंजॉय करिए, जितना सार्थक हो उसको समझिएगा, क्योंकि गलत चीज़ें तो बड़ा आसानी से लोग अडॉप्ट कर लेते हैं। अच्छी चीज़ मिल रही सुनिए, एक घंटा ही ना आपका लग रहा है, इससे ज़्यादा कुछ थोड़ी ना लग रहा है, लेकिन आप लोग सुनिएगा, इसको एंजॉय करिए। और डॉक्टर साहब आपको हमें शुभकामना रहेगी, पता नहीं चूंकि जिले बदलते रहते हैं, ट्रांसफरेबल जॉब हमारी आपकी है, लेकिन हम साठ साल तक आपको कहीं ना कहीं पकड़ते रहेंगे, एज एक कवि बुलाता रहूँगा। और अपने अंदर ये स्थिति हमेशा रखिएगा, अधिकारी ना बनिएगा, कवि बनिएगा। धन्यवाद।
धन्यवाद भाई डॉक्टर संदीप मिश्रा जी। बड़ी भावपूर्ण गीत उन्होंने यहाँ प्रस्तुत करके आपको भाव सागर में डुबकी लगवाई। उन्हें बार बार शुभकामनाएं। और अपने भीतर, जैसा कि आदरणीय राजेश जी ने कहा, अपने भीतर के कवि को हमेशा जिंदा रखिएगा, उस पर अधिकारी हावी ना हो, बस ये ध्यान रखें। आप बहुत अच्छे कवि हैं, आप मंचीय कवि हैं। सच बात तो यह है, मंच पर बहुत कम लोग इस तरह के गीत पढ़ पाते हैं। मैं अगले कवि को आवाज़ दे रहा हूं। आज रंगमंच की नहीं कविता की बात होगी। आज रंगमंच की नहीं कविता की बात होगी, किसी और के साथ नहीं, संदीप शर्मा के साथ होगी। भाई संदीप शर्मा जाने माने रंगकर्मी हैं, सरकारी ऑडिटर हैं और ऑडिट करते करते ये शब्दों को ऑडिट करने लगे और कविता लिखने लगे। मैं उनका अभिनंदन करते हुए उन्हें बड़े स्नेह और सम्मान के साथ आमंत्रित कर रहा हूं, आएं और काव्य पाठ करें।
बहुत बहुत शुक्रिया आजम साहब। मंच को नमन करते हुए, सीनियर सिटीजन्स जितने भी यहाँ पर हैं उनको नमन करते हुए आप सभी श्रोताओं को प्रणाम करता हूँ और ख़ास तौर पर मेरे बड़े भाई, आप सब मेरे साथी हैं, मान सिंह भाई मेरे बड़े भाई हैं, तो मैं उनको प्रणाम करके अपनी बात कहना प्रारंभ करता हूँ। संदीप मिश्रा जी के इतने प्यारे करुण और श्रृंगार रस की कविता के उपरांत मेरा पढ़ना बिल्कुल ऐसा ही है जैसे ऐश्वर्या राय के बाद गोगा कपूर आ जाए।
लेकिन आ, आज इस हॉल में हम जितने लोग यहाँ पर मौजूद हैं वो उतने हैं जितनी हमारी ज़िंदगी में ईमानदारी रह गई है। और उस ईमानदारी की अपनी वक़्त है, भले ही वो पाँच परसेंट है, लेकिन वो आज भी पचानवे परसेंट के ऊपर भारी है। तो आप वो पाँच परसेंट हम सबको ये बताएंगे कि आप बाकी पचानवे परसेंट का भी प्रतिनिधित्व यहां पर कर रहे हैं। गए पूर्व सांसद, विधायक गए, चले गए महापौर भी। गए पूर्व सांसद, गए विधायक, चले गए महापौर भी। आप जो बाकी हैं, आप ही हैं श्रोता और हमारे सिरमौर भी। मैं उतनी सुंदर kavita नहीं कहता हूं जितनी भाई संदीप मिश्रा कहते हैं। मैं यथार्थ का कवि हूं, जिंदगी को जीता हूं। मेरे बहुत पुराने मित्र राजेश भाई आज यहाँ पर मौजूद हैं, मैं उनका स्वागत करता हूं। अभी गुगाल मेला सांप्रदायिक सौहार्द का प्रतीक है। भाई सिद्दीकी जी यहाँ पर बैठे हैं, उनको नमन करते हुए मैं ये चार लाइनें यहाँ पर देने के बाद अपनी kavita पर आऊंगा कि पड़े रमजान जो होली, पड़े रमजान जो होली तो गुजिया तुम खिलाओगे, मने संग ईद दिवाली सिवैयां मैं खिलाऊंगा। जो सपना हो हकीकत ये तो मंजर वो भी आएगा, वजू करता दिखूंगा मैं और गंगा तू नहाएगा। ये वो धरती है जो सांप्रदायिक सौहार्द को लेकर आगे चलती है हमेशा से। आज <clears throat> जो kavita पाठ मैं आपके सामने लेकर आ रहा हूं उसका शीर्षक जब मैं आपके सामने रखूंगा, और हां आज मुझे यह नहीं पता था कि मैं इतना मकबूल कवि हो चुका हूं सहारनपुर में कि मेरा नंबर आदरणीय सारस्वत जी और विजेंद्र पाल जी के बाद आएगा, क्योंकि अभी तक मैंने हमेशा इन लोगों को सबसे अंत में पढ़ते हुए देखा है, लेकिन आज ये नवयुवा हो गए हैं, इनके लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए इन दोनों नवयुवा कवियों के लिए। <clears throat> आदरणीय राजेश जी, मेरी kavita का शीर्षक है चौदह सितंबर। चौदह सितंबर का आयोजन। <clears throat> यह कविता 14 सितंबर को ही सबसे अप्रासंगिक है और बाकी तीन सौ चौंसठ दिन पूर्ण प्रासंगिक है। 14 सितंबर का आयोजन। लीजिए साहब, लीजिए साहब, अभी तो मैंने सिर्फ एक शीर्षक है गुना। लीजिए साहब, अभी तो मैंने सिर्फ एक शीर्षक है गुना, उस पर विचारों का जाल आपने अपने मन में है बुना, और उस विचारों के जाल से यह आवाज है आई, ये 14 सितंबर क्या बला है भाई, ये 14 सितंबर क्या बला है भाई। लेकिन ये मेरा दावा है, जब आप 14 सितंबर से अपने संबंधों की सच्चाई को जानेंगे, लेकिन ये मेरा दावा है, जब आप 14 सितंबर से अपने संबंधों की सच्चाई को जानेंगे, जैसे पूजते हैं अपनी मां को, वैसे ही 14 सितंबर को भी मानेंगे, वैसे ही 14 सितंबर को भी मानेंगे। तो साहिबान, मैं 14 सितंबर के आयोजन की अध्यक्षता हेतु कर रहा था किसी को तलाश, मैं 14 सितंबर के आयोजन की अध्यक्षता हेतु कर रहा था किसी को तलाश, किसी भी सुधीजन के तैयार न होने पर मैंने होकर बहुत निराश, एक चलायमान चरित्र के फ्रीलांसर टाइप नेता से संबंध साधा। ऐसे नेता बहुत मिल जाते हैं। मैंने चलायमान चरित्र के एक फ्रीलांसर टाइप नेता से संबंध साधा, वो हर्ष मिश्रित उल्लास से बोला, थैली का आयोजन करो, मैं उसमें से लूंगा आधा। थैली का आयोजन करो, मैं उसमें से लूंगा आधा। उसकी इस मांग से, उसकी इस मांग से मैं अंदर तक हिल गया, इतना ना समझ पाया क्या आज का इंसान गिर गया है इतना, जैसे जैसे साइबेरिया में पारा, गैस निकलने पर गैस का गुब्बारा, और मंदी के दौर में शेयर बाजार गिरता है जितना, क्या वास्तव में आज का इंसान भी गिर गया है इतना? खैर खैर मैंने किसी तरह से हाथ पैर जोड़कर उसको मनाया और अपने शहर में कार्यक्रम की अध्यक्षता हेतु उसको शहर बुलाया। लेकिन उसके थैली के आयोजन की वजह से, उसके थैली के आयोजन ने मुझे इतना भरमाया कि मैं 14 सितंबर के विषय उसको ना बता पाया। उसने कार्यक्रम में पहुंचते ही सीधे माइक संभाला, उसने कार्यक्रम में पहुंचते ही सीधे माइक संभाला, <clears throat> स्वागत और सत्कारों को एक तरफ कर डाला। माइक संभालते ही वो बोला, 14 सितंबर का दिन होता है कितना महान, 14 सितंबर का दिन होता है कितना महान, बच्चों को रखना चाहिए इसका विशेष ध्यान, क्योंकि दरअसल वो ही तो मनाते हैं इसे साल दर साल। आज के दिन जन्मे उनके प्रिय चाचा जवाहरलाल, आज के दिन जन्मे उनके प्रिय चाचा जवाहरलाल। उनका सेक्रेटरी तुरंत उठकर बोला, अरे हुजूर, हुजूर वो तो 14 नवंबर को है होता, हुजूर वो तो 14 नवंबर को है होता। नेताजी सक पकाकर मगर भरी निर्लज्जता से बोले, अरे तू तो है खोता, अरे तू तो है खोता, मुफ्त की रोटियां तोड़ तोड़ कर हो गया है नादान। इतनी महान हस्ती का जन्मदिन अगर मैं 2 महीने पहले मना लूं, इसमें आपका क्या जाता है श्रीमान।
इतनी महान हस्ती का जन्मदिन अगर मैं दो महीने पहले मना लूं तो आपका क्या जाता है श्रीमान? गिरगिट की तरह रंग बदलकर वो फिर से बोला, गिरगिट की तरह रंग बदलकर वो फिर से बोला, चौदह सितंबर का दिन है कितना महान, विदेशों में भी इसकी लोकप्रियता के हमें मिले हैं प्रमाण। प्रेम और प्यार का संदेश ये सारे जग में है फैलाता, आप इसे यहां कुछ भी बुला ले, विदेशों में ये सेंट वैलेंटाइन डे है कहलाता। सेक्रेटरी फिर बोला, हुजूर हुजूर क्यों करा रहे हो अपनी तौहीन, हुजूर क्यों करा रहे हो अपनी तौहीन, वो तो होता है फरवरी 14। नेता तुरंत बोला, अरे क्या प्रेम और प्यार की बात करना अभिशाप है? अरे क्या यहां प्रेम और प्यार की बात करना अभिशाप है? इसीलिए देश में गली गली फैल रहा लव जिहाद रूपी सांप है, इसीलिए यहां देश की गलियों में फैल रहा लव जिहाद रूपी सांप है। अरे मोहब्बत की बात करने पर क्या मुझे जिंदा जलवाओगे? मोहब्बत की बात करने पर क्या मुझे जिंदा जलवाओगे? या गली गली खाप पंचायत कर मुझे बिटौड़ों में जलवाओगे? अरे मैं सामाजिक वर्जनाओं को कहां हूं मानता, इसीलिए मैं आज ही वैलेंटाइन डे हूं जानता, इसीलिए मैं आज ही वैलेंटाइन डे हूं जानता। खैर अब मैं आज के असली विषय पर आता हूं। खैर अब मैं आज के असली विषय पर आता हूं और आप सबको यहां आने का मकसद समझाता हूं। आज का दिन, आज का दिन आतंकवाद विरोध का स्वर होता है अर्श पर। आज के दिन आतंकवाद विरोध का स्वर होता है अर्श पर, क्योंकि आज के दिन ही वर्ल्ड ट्रेड सेंटर और जॉर्ज बुश पड़े थे फर्श पर। क्योंकि आज के दिन जॉर्ज बुश और वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पड़े थे फर्श पर। <clears throat> मैंने कहा गजब ढा रहा है, मैंने कहा ये गजब ढा रहा है, 9/11 की घटना को 14 सितंबर बता रहा है, 9/11 की घटना को 14 सितंबर बता रहा है। तब मैंने उसके कान में बात समझाई, तब मैंने उसके कान में बात समझाई, पता नहीं वो क्या समझा, पता नहीं वो क्या समझा, पर उसके चेहरे पर एक अजब सी चमक आई और छाती ठोक कर वो बोला, गर्व से कहो हम हिंदू हैं भाई, गर्व से कहो हम हिंदू हैं भाई। अब के अब के हम हिंदू दिवस खुलकर मनाएंगे और भगवा ध्वज हिंदुस्तान में ही नहीं लाहौर और कराची में भी लहराएंगे। कि भगवा दिवस अब के हिंदुस्तान में ही लाहौर और कराची में भी लहराएंगे। मुझे लगा, मुझे लगा ये तो गजब ढाएगा, मुझे लगा ये तो गजब ढाएगा। जाते जाते मेरे सांप्रदायिक सौहार्द वाले शहर को दंगों की झोंक कर जाएगा, दंगों की झोंक कर जाएगा। तब मैंने स्पष्ट रूप से उसके कान में रस घोला, तब मैंने स्पष्ट रूप में उसके कान में रस घोला।
आपको हिंदी दिवस पर हिंदी में बुलवाने हेतु बुलाया गया है मेरे प्रिय नेता भोला। आपको हिंदी दिवस पर हिंदी में बोलने के लिए बुलवाया बुलवाया गया है मेरे प्रिय नेता भोला। और विश्वास कीजिएगा, विश्वास कीजिएगा, विषय समझते ही उसकी हालत हो गई गंदी। विश्वास कीजिएगा, विषय समझते ही उसकी हालत हो गई गंदी। वो सक पकाकर मगर भरी निर्लज्जता से बोला, sorry, I can not speak about Hindi, I can not speak about Hindi. ये कहकर, ये कहकर वो तो सभा से चला गया, मगर मेरे वजूद, मेरे अस्तित्व को पूरी तरह से हिला गया। अगर हिंदी का महत्व हमारे जीवन से यूं ही घटता जाएगा तो विश्वास कीजिएगा हम हिंदी कवियों को कांधा भी ना मिल पाएगा, हम हिंदी कवियों को कांधा भी ना मिल पाएगा। मगर, मगर मोहित संगम जैसे नए नेतृत्व में, मोहित संगम जैसे और संदीप मिश्रा जैसे नए हिंदी के नेतृत्व में जब हिंदी का तिमिर घटा से फिर निकल आएगा, मेरे सहन को अपने प्रकाश से जगमगाएगा, विश्वास कीजिए तब हिंदी का प्रभुत्व सारे जहां में नजर आएगा और हम हिंदी कवियों का जनाजा भी एक जलसा नजर आएगा, एक जलसा नजर आएगा। आप सभी को आने वाले हिंदी दिवस की बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद भाई संदीप जी। मैं बड़े सम्मान के साथ आमंत्रित कर रहा हूं डॉक्टर मोनिका शर्मा को। वो आएँ, वो विचार कविताएं प्रस्तुत करती हैं। बस दौड़ती रही क्योंकि नहीं चाहती थी मेरी अर्थी वृद्धा आश्रम से आए। उनके भावों के साथ जुड़िए और कविता सुनिए। मोनिका।
मैं आप सब श्रोतागण जो देर होने के बावजूद यहाँ उपस्थित हैं उन सबको नमन करती हूँ, इस मंच को नमन करती हूँ और माँ सरस्वती के चरणों में दो पंक्तियाँ अर्पित करती हूँ। हे हंस वाहिनी, हे हंस वाहिनी वर दो इतना आज, हे हंस वाहिनी, हे माँ शारदे, हे माँ शारदे, चरण रज में पाऊं, भाव शब्द सुमन तेरे चरणों में चढ़ाऊं। हे माँ शारदे, चरण रज में पाऊं, भाव शब्द सुमन तेरे चरणों में चढ़ाऊं। हे हंस वाहिनी वर दो इतना आज, हे हंस वाहिनी वर दो इतना आज, नई दृष्टि से देख सकूं एक नवीन समाज, नई दृष्टि से देख सकूं एक नवीन समाज।
मैं श्रृंगार लिखती हूँ, तो मैं आप एक छोटी सी श्रृंगार की कविता प्रस्तुत करती हूँ। जो नारी का स्वरूप है उसको प्रस्तुत करने की एक कोशिश है। तो कविता का शीर्षक है नारी। इन झील सी नीली आंखों में एक बात जो आकर ठहरी है, इन झील सी नीली आंखों में एक बात जो आकर ठहरी है, कह भी दो एक बार उसे, अब उसमें क्या देरी है। इन झील से नीली आंखों में एक बात जो आकर ठहरी है, कह भी दो एक बार उसे, अब उसमें क्या देरी है। बात जुबां तक आई भी, बात जुबां तक आई भी, कुछ लज्जाई कुछ मुस्काई भी। बात जुबां तक आई भी, कुछ लज्जाई कुछ मुस्काई भी, फिर साथ लबों ने छोड़ दिया, आंखों ने चिलमन ओढ़ लिया। पलकें जो गिरी गिरकर जो उठी, पलकें जो गिरी गिरकर जो उठी, सांसों का चलना थम सा गया। पलकें जो गिरी गिरकर जो उठी, सांसों का चलना थम सा गया। वो होश भी था मदहोश भी थी, प्रेम का नया जय घोष भी थी, पर हया शब्दों पर भारी थी, पर हया शब्दों पर भारी थी, क्योंकि वो एक नारी थी। पर हया शब्दों पर भारी थी, क्योंकि वो एक नारी थी। कहना पाई लफ्जों में, वो भी प्यार की मारी थी। नारी जीवन का रंग यही, नारी जीवन का रंग यही, प्रेम यही, प्रसंग यही। दिल से प्यार जताती है, शब्दों में कुछ शर्माती है। दिल से प्यार जताती है, शब्दों में कुछ शर्माती है। आंखों में पढ़ लेना उसके जो बयां नहीं कर पाती है, आंखों में पढ़ लेना उसके जो बयां नहीं कर पाती है। धन्यवाद। तो लीजिए अब प्रस्तुत है वो कविता जिससे मेरा जो तारुफ कराया है आज़म साहब ने, बस दौड़ती रही। ये स्त्री की एक पूरी ज़िंदगी को एक कविता में पिरोने की कोशिश है। अगर आपको पसंद आए तो मुझे तालियों से नवाजिएगा, क्योंकि माला की उम्मीद तो मैंने छोड़ ही दी। <laughs> तो कविता का शीर्षक है बस दौड़ती रही। बस दौड़ती रही, बस दौड़ती रही, बस दौड़ती रही, बस दौड़ती रही मैं स्कूल से घर, घर से स्कूल, बिना रुके बिना झुके।
बस दौड़ती रही, बस दौड़ती रही, बस दौड़ती रही, बस दौड़ती रही, स्कूल से घर, घर से स्कूल, बिना रुके बिना झुके, क्योंकि नहीं चाहती थी, क्योंकि नहीं चाहती थी कोई मुझे रोके, मुझे टोके, मुझे ताके, मुझे छेड़े, मुझे फफ्तियाँ सुनाए और मेरा स्कूल छूट जाए। नहीं चाहती थी, इसलिए बस दौड़ती रही, दौड़ती रही, दौड़ती रही, बस दौड़ती रही मैं, बस दौड़ती रही मैं, कॉलेज से घर, घर से कॉलेज, बिना रुके बिना झुके, क्योंकि नहीं चाहती थी, नहीं चाहती थी कोई मेरा दोस्त होले, कोई मेरे दिल से बोले, कोई मुझे बातें सुनाए, कोई मुझे अपना बनाए और मेरा कॉलेज छूट जाए। नहीं चाहती थी, इसलिए बस दौड़ती रही, दौड़ती रही, दौड़ती रही, बस दौड़ती रही मैं, बस दौड़ती रही मैं, दफ्तर से घर, घर से दफ्तर, बिना गाड़ी धीरे किए, बिना अपने दिल के किए, बिना अच्छे दोस्त बनाए, बिना दिल से मुस्कुराए, क्योंकि नहीं चाहती थी, क्योंकि नहीं चाहती थी कोई मुझ पर उंगली उठाए और मेरी नौकरी छूट जाए। नहीं चाहती थी, इसलिए बस दौड़ती रही, दौड़ती रही, दौड़ती रही, बस दौड़ती रही मैं, अस्पताल से घर, घर से अस्पताल, बिना आंसू बहाए, बिना अपना दर्द दिखाए, अपनी बीमारी को छुपाए, दर्द में भी मुस्कुराए, क्योंकि नहीं चाहती थी, नहीं चाहती थी कि मेरी अर्थी वृद्धाश्रम से आए और मेरा घर छूट जाए। नहीं चाहती थी, नहीं चाहती थी, इसलिए बस दौड़ती रही, दौड़ती रही, दौड़ती रही, बस दौड़ती रही मैं, बस दौड़ती रही मैं, स्कूल, कॉलेज, दफ्तर, फिर अस्पताल से घर तक, क्योंकि नहीं चाहती थी, क्योंकि नहीं चाहती थी अपने हो जाएं पराएं और मेरा घर छूट जाए, इसलिए बस दौड़ती रही, दौड़ती रही, दौड़ती रही। धन्यवाद।
बहुत अच्छी रचना। मैं टीडीएस रावत जी को, टीडीएस भारद्वाज जी को आमंत्रित कर रहा हूं कि वो आएं और अपने काव्य पाठ से नवाजें। आदरणीय भारद्वाज जी।
शुक्रिया। आखिरकार नंबर लग ही गया, बट बहुत अच्छा रहा। मैंने सबको सुना, ख्यालात जाने, क्योंकि किसी को सुनने पर ही उसकी शख्सियत के बारे में जानकारी मिलती है। और बहुत अच्छा कार्यक्रम रहा और मैं बहुत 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 शुक्रगुजार हूँ आप सबका वो कहते हैं कि आखिर में हीरे बचते हैं, है ना। सब छनता चला गया, छनता चला गया, छनता चला गया और अब खालिस माल बचा है। तो शुक्रिया आप सभी का। शुरुआती चंद अशहार पेश करूंगा और उसके बाद एक दो नज़्म आप लोगों की नज़र। दिल से सुनिएगा। बड़ी अच्छी kavita उन्होंने पढ़ी नारी के ऊपर और समा थोड़ा सा भारी हुआ क्योंकि सच्चाई बोली थी। मैं थोड़ा सच्चाई से बाहर लेके चलता हूँ। तो चंद अशहार हैं आप लोगों की नज़र, उम्मीद आप लोगों को मज़ा आएगा। तेरी तेरी घनी स्याह जुल्फों की छाँव में, तेरी घनी स्याह जुल्फों की छाँव में देर तलक सो जाने को जी चाहता है। तेरी घनी स्याह जुल्फों की छाँव में देर तलक सो जाने को जी चाहता है। बिखरा हूं इस कदर कि तेरी आगोश में आके सिमट जाने को जी चाहता है। तेरी आगोश में आके सिमट जाने को जी चाहता। शुक्रिया। आती नहीं रास मुझको मैं आजकल, आती नहीं रास मुझको मैं आजकल, कहते हैं दोस्त तमाम फिर भी। आती नहीं रास मुझको मैं आजकल, कहते हैं दोस्त तमाम फिर भी। तेरी आंखों के पैमाने से पी के मदहोश हो जाने को जी चाहता। बिखरा हूं इस कदर कि तेरी आगोश में आके सिमट जाने को जी चाहता है। कौन कहता है कि है गिला फूलों से मुझको, कौन कहता है कि है गिला फूलों से मुझको, झड़े तेरे लबों से जो गुलाब, घर उन गुलाबों से अपना सजाने को जी चाहता है। बिखरा हूं इस कदर तेरी आगोश में आके सिमट जाने जी चाहता है। इस वाले शेर पे नजर डालिएगा, ये दिल से आया है जो अब मैं सुनाने जा रहा हूं। कभी तो रूठा करो सनम हमसे, कभी तो रूठा करो सनम हमसे, अजी नाजो नखरे उठाकर तुम्हारे तुम्हें मनाने को जी चाहता है। बिखरा हूं इस कदर कि तेरी आगोश में आके सिमट जाने को जी चाहता है। करके तसव्वुर तेरा लिखी जो नज्म मैंने रात भर, करके तसव्वुर तेरा लिखी जो नज्म मैंने रात भर, बिठा कर सामने तुझको तुझे वो नज्म सुनाने को जी चाहता है। दूर कहीं घने पेड़ तले, दूर कहीं घने पेड़ तले शाम एक शाम एक तेरे साथ बिताने को जी चाहता है। मैं जानता हूं, मैं जानता हूं कि है ये नामुमकिन, मगर न जाने क्यों फिर भी जिंदगी तमाम तेरे साथ बिताने को जी चाहता है। बिखरा हूं इस कदर कि तेरी आगोश में आके सिमट जाने को जी चाहता है। शुक्रिया। एक आज के हालात पे छोटी सी नज्म है। हालात ये हैं कि महंगाई की मार ने कमर तोड़ दी। 500 का नोट 5 रुपए के बराबर हो गया और आम जन जो है वो पिस गया। माननीय लोग चले गए। मैं अपने बात, आम आदमी की बात इस मंच के माध्यम से उन तक पहुंचाना चाहता था, बट हार्डली मैटर। अभी मैं जो बोल रहा हूं वो सब हम लोगों की आप बीती है। उम्मीद आपको पसंद आएगी। ख्वाहिशें हजार और ख्वाहिशें हजार और जेब तंग है, ख्वाहिशें हजार और जेब तंग है, जीने का यही, जीने का यही, जीने का यही आजकल ढंग है, ख्वाहिशें हजार। रंग बिखरे हों चारों ओर मगर, रंग बिखरे हों चारों ओर मगर, हो दिल उदास तो फिर क्या रंग है, जीने का यही, जीने का यही आजकल ढंग है। है अकेला यहाँ भीड़ में हर कोई, है अकेला यहाँ भीड़ में हर कोई, सिवा तन्हाइयों के और कौन संग है, ख्वाहिशें हजार, जिए जा रहा है हर शख्स यहाँ, जिए जा रहा है हर शख्स यहाँ, किसके जीने में अब कोई उमंग है, ख्वाहिशें हजार, जिंदगी और नहीं कुछ इन दिनों, जिंदगी और नहीं कुछ इन दिनों, न जीती जाए जो ये वो जंग है, ख्वाहिशें हजार। Thank you very much. I think ये सिचुएशन है आज की। अभी हो गया कि मैं एक और पढ़ सकता हूँ, इतना तो मुझे मिलना चाहिए। चलिए एक और uh, थोड़ा सा मोहब्बत की चाशनी में uh, डूबी हुई नज़म आपको मैं सुनाता हूँ, तरन्नुम में सुनाऊंगा। आखिरी में आने का ये फ़ायदा मिलता है, आपको टाइम मिल जाता है, है ना। ना तो छूना है, ना तो छूना है, ना ही पाना है तुम्हें, ना तो छूना है। दिल से आ रही आवाज, आशिक क्या कहता है माशूक को, ना तो छूना है, ना ही पाना है तुम्हें, हमें तो महज, हमें तो महज गुनगुनाना है तुम्हें, ना तो छूना है, हम कदम बनना है तुम्हारा हमको, हम कदम बनना है तुम्हारा हमको, मंजिलों से भी तो मिलाना है तुम्हें, हमें तो महज करती हो क्यों बात फूलों की, करती हो क्यों बात फूलों की, चांद तारों से हमें सजाना है तुम्हें, चांद तारों से, इस किनारे से, इस किनारे से उस किनारे तक लेके चुपचाप से जाना है तुम्हें, न तो छूना है दिल में थलेश के, दिल में थलेश के कोई नहीं बसता। जरा ध्यान दीजिएगा, दिल में थलेश के कोई नहीं बसता, इस वीराने में, इस वीराने में बसाना है तुम्हें, ना तो छूना है ना ही पाना है तुम्हें, हमें तो महज गुनगुनाना है तुम्हें, हमें तो महज। शुक्रिया, आपने वक्त दिया और मुझे सुना। Thank you very much, thanks a lot.
धन्यवाद भारद्वाज जी। और केवल तीन मिनट आपके मैं चाहूँगा, जो जिन कवियों को आपने सुना है उनका स्वागत और अभिनंदन हो जाए, वो आपके द्वारा होना है। मैं भाई अंकुर अग्रवाल से निवेदन करूंगा, कृपया इस कार्य को संपन्न कराएं। भाई अंकुर अग्रवाल।
धन्यवाद वीरेंद्र जी। और कवियों के सम्मान के लिए मैं रेखा रोहिला जी पार्षद है हमारी, आप एक मिनट आइए जरा, एक हमारी कवित्री हैं मैं, मैडम डॉक्टर पूनम सक्सेना जी, श्रीमती ज्योति सहगल जी पूर्व प्रधानाचार्य हैं और हमारे आशुतोष सहगल जी पार्षद हैं, उनकी धर्मपत्नी है। मैं आपसे भी निवेदन करूंगा आप डॉक्टर मोनिका शर्मा जी को स्मृति चिन्ह भेंट। नरेंद्र जी और नरेश रावत जी, आप डॉक्टर विजेंद्र पाल शर्मा जी का स्मृति चिन्ह भेंट करें। श्री शिवेश ध्यानी जी, संजय अरोड़ा जी राय वाले मार्केट के चेयरमैन हैं, आपने भी हमें पूरा समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आपका अभिनंदन। संगम जी, राजकुमार कालड़ा जी हमारे मंडल अध्यक्ष हैं बीजेपी के, बहुत ही जुझारू साथी है हमारे, आपका। टीडीएस भारद्वाज जी, विजय गुप्ता जी हमारे मंडल अध्यक्ष हैं, आप आए। राजकुमार नरूला जी और रम्मी धवन जी भी, आप भी आ जाइए। अब मुझे लगता है कि मैं रह गया हूँ और जो शुरू से इस कार्यक्रम को संचालन भी कर रहे थे और जिन्होंने शुरू से आखिरी तक इसको संभाला है,